नमस्कार दोस्तों H S S C C E T का लेटेस्ट अपडेट है। जो साथी बारहवीं पास नहीं है और ग्रुप C का फार्म भरना चाहते हैं, उनके लिए लेटेस्ट है। जो साथी जिन्होंने दसवीं के पास, दसवीं पास करने के बाद जो है डिप्लोमा कर रखा है, इंजीनियरिंग डिप्लोमा कर रखा है, तो वो भी अब जो है बारहवीं के समक्ष माना जाएगा, मतलब वो ग्रुप C का फार्म भर सकता है। अब सीईटी के लिए ग्रुप C के पदों का फार्म भरने के लिए दस जमा दो के साथ साथ मैट्रिक और डिप्लोमा भी योग्यता मानी जाएगी, यानी कि जो दसवीं और डिप्लोमा जिसने कर रखा है वो भी अपना फार्म ग्रुप C वाला फार्म भर सकते हैं। सीटी की नीति में तो ये जो लेटेस्ट अपडेट है मैं आपको बता देता हूँ। सीईटी की नीति में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने कुछ संशोधन के लिए सरकार को सुझाव भेजा था। अब इसमें संशोधन का फैसला हो गया है। ग्रुप C के लिए जो पहले बारहवीं की शैक्षणिक योग्यता थी, योग्यता थी, अब इसमें बारहवीं के अलावा मैट्रिक के साथ अन्य शैक्षणिक योग्यता, जैसे आपका जो है डिप्लोमा आपने कर रखा है, तीन साल का डिप्लोमा होता है इंजीनियरिंग का, तो वो आपने कर रखा है तो वो भी जो है इसमें माना जाएगा। सरकार ने यह भी संशोधन किया है कि ग्रुप C और ग्रुप डी के लिए सीईटी में हिंदी और इंग्लिश के प्रश्न दसवीं स्तर के होंगे। जो सीईटी का ग्रुप C और ग्रुप डी का पेपर है उसके लिए सीईटी में हिंदी और इंग्लिश के जो प्रश्न पत्र है वो दसवीं के स्तर के होंगे। इस संशोधन को मंत्रिमंडल की मंजूरी के बाद जो है जारी किया जाएगा। इसके बाद हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग विज्ञापन जारी करेगा। विज्ञापन जारी होने के बाद सीईटी के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए जो उम्मीदवारों को जो है मौका दिया जाएगा। ठीक है, तो ये दो लेटेस्ट अपडेट है। एक तो आप जो है मैट्रिक और डिप्लोमा यदि आपके पास है तो आप जो है ग्रुप C का फार्म भर सकते हैं, आपको कोई मनाही नहीं है, वो वैलिड होगा। दूसरा, यहाँ पे आप देख सकते हैं सीईटी की जो डेट है अब भी एक्सटेंड होने के 100% चांस है, क्योंकि अभी नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसके बाद इसकी जो है डेट बढ़ेगी। ठीक है, तो ये डेट किसके लिए बढ़ेगी? जो 42 साल के अंडर आते हैं, जो 18 से 42 साल के अंदर है उनके लिए तो डेट बढ़ जाएगी, लेकिन जिनकी 42 साल से ऊपर एज हो चुकी है वो वेट ना करे, वो 30 मई तक अपना फार्म ज़रूर भर ले। उसके बाद उनको मौका शायद ही मिलेगा, क्योंकि जिनको एज में रिलैक्सेशन है वो मैटर अलग है और जो नॉर्मल फार्म है वो अलग है। ठीक है, तो जिन साथियों का दसवीं के बेस पे उन्होंने डिप्लोमा लगा के फार्म सी सी ग्रुप का फार्म नहीं भरा था, वो अपना अपडेट कर ले फार्म, सी डी दोनों आप भर सकते हैं। फॉर्म को आप जो है अपडेट कर सकते हो। अपडेट का ऑप्शन आएगा, उसमें आप जो है एजुकेशन डिटेल में जाके वहाँ पे और एप्लीकेशन स्टेटस में आप ग्रुप C और डी सेट कर सकते हैं, आप दोनों के लिए एलिजिबल है। ठीक है, और इसकी डेट आगे बढ़ने के चांस है। अपना फार्म जल्दी से जल्दी सीईटी का भरवा ले। हरियाणा में ग्रुप C और डी से रिलेटेड सभी नौकरियों के लिए सीईटी फार्म भरना ज़रूरी है और ये पास करना भी ज़रूरी है। अगले तीन साल तक आपको बेचिंत होकर फार्म भरने हैं, तो इस फार्म को भरिए और पास करिए। धन्यवाद।